इस टैबलेट का उपयोग बैक्टीरियल संबंधित समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा यह टैबलेट प्रेस्क्राइब किया जाता है, यानी बैक्टीरिया की समस्या को ये जड़ से ठीक करने का काम करता है।
और
जैसे कि इस मेडिसिन का उपयोग टॉन्सिलाइटिस की समस्या में किया जाता है। टॉन्सिलाइटिस की समस्या क्या होता है, जैसे कि आपने देखा होगा जब किसी के गले में सूजन की समस्या हो जाता है या फिर गले में किसी भी कारण से इन्फेक्शन की समस्या आ जाता है, और जैसे कि गले में आपने देखा होगा सूजन के साथ में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है, गले में बहुत अजीब अजीब सा महसूस होता है, गला एकदम मोटा मोटा सा हो जाता है, गले के साइड में सूजन आ जाता है, आप खाना खाते हैं या पानी पीते हैं तो काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, आप प्रॉपर खाना नहीं खा पाते हैं, पानी नहीं पी पी पाते हैं टॉन्सिलाइटिस की समस्या में। तो इस समस्या को ये जो मेडिसिन है यानी जो टैबलेट है, इन सारी समस्याओं को जड़ से ठीक करने का काम करता है। और इस मेडिसिन का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत, यानी मरीज़ को क्या दिक्कत क्या समस्या रहती है, मरीज़ को क्या तकलीफ़ रहता है, कौन कौन सा रोग रहता है या फिर कौन कौन से रोग में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन मरीज़ को प्रिस्क्राइब किया जाता है, यानी मरीज़ को खाने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। इस टैबलेट का डोज क्या होता है, इस टैबलेट का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये टैबलेट एक दिन में कितना टैबलेट लेना होता है, इस टैबलेट का फ़ायदा क्या क्या होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी देंगे। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस टैबलेट में क्या कंपोजिशन, क्या साल्ट पाया जाता है। जैसे कि जो इस टैबलेट में जो हमारा साल्ट होता है, सिफेक्सिम होता है, एजिथ्रोमाइसिन होता है और लैक्टिक एसिड बिसेलस टेबलेट होता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस टेबलेट का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाता है, यानी मरीज को क्या दिक्कत क्या समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। जैसे कि अगर किसी को बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, यानी बैक्टीरिया के कारण किसी भी प्रकार से कोई इन्फेक्शन की समस्या हो गया है, तो उस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। या फिर अगर किसी के कान में, जैसे अगर किसी के कान में फोड़ा फुंसी की समस्या हो गया या फिर किसी के कान में दाना निकल आया है और जैसे कि कान से मवाद आता है, पस आता है का, और जैसे कि कान में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है जब फोड़ा फुंसी हो जाता है, आपने देखा होगा कई बार कान का बहुत ज़्यादा एक प्रकार से हम कह सकते हैं हद से ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, तो इन सारी समस्याओं को ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। या और जैसे कि अगर किसी के नाक में, जैसे अगर किसी के नाक के अंदर फोड़ा फुंसी की समस्या हो जाता है, नाक में दाना हो जाता है, तो भी डॉक्टर के द्वारा इन सारी समस्याओं में ये टैबलेट दिया जाता है। या फिर टॉन्सिलाइटिस की समस्या, टॉन्सिलाइटिस की समस्या में आपको हमने बताया ही है, आपके गले में इन्फेक्शन हो जाएगा, जैसे कि गला में सूजन की समस्या आ जाएगी, आप खाना खाएंगे, पानी पी पिएंगे तो प्रॉपर अंदर निगल नहीं पाएंगे, वहाँ पे जलन की भी समस्या कई बार रहती है, आपने देखा होगा आप अपने हाथ से छुएंगे तो काफ़ी ज़्यादा दर्द की रहेगी। और आपने देखा होगा गले के साइड में दाने के जैसा अंदर गोल गोल सा महसूस होता है, तो इन सारी समस्याओं में ये मेडिसिन दिया जाता है। और जैसे कि इस मेडिसिन का उपयोग कोल्ड एलर्जी की समस्या में, इसमें क्या होता है, कई बार सर्दी के टाइम में या वैसे किसी कारणवश से अगर जब किसी को सर्दी हो जाता है तो उसकी वजह से उसे बार बार छींकें आती हैं। आपने देखा होगा वो बार बार उसे कंटिन्यू छींकें आएंगी, उसके आँख से पानी आएगा। और जैसे कि नाक से पानी आना, जैसे जब किसी को कोल्ड की समस्या रहती है ठंडी में या किसी भी कारण से अगर उसे कोल्ड की समस्या हो जाती है तब उसमें देखे आँख से पानी आता है, उसके नाक से पानी आने लगता है, उसे कंटिन्यू लगातार एक एक दो दो मिनट पे छींक आने लगता है। तो इन सारी समस्याओं में इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। यूटीआई की समस्या में यानी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की समस्या में, जब किसी के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार की समस्या हो जाता है, आपने देखा होगा जब किसी के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार की समस्या हो जाता है तो इसमें भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। जैसे यूटीआई मतलब ये होता है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, यानी आपके मूत्र मार्ग में, जैसे कि आपके मूत्र मार्ग में आप जब पेशाब करने के लिए जाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा जलन की समस्या रहेगी, पेशाब करते टाइम पेशाब रुक रुक के आएगा और आपका पेशाब पीला होगा, आपके पेशाब से काफ़ी ज़्यादा दुर्गंध की समस्या आएगी। तो ये एक प्रकार से इन्फेक्शन है जो यूटीआई इसका शॉर्टकट नाम है और पूरा नाम जो इसका होता है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, यानी इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि जब किसी के यूटीआई में यानी मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है तो जब वो पेशाब करने के लिए जाएगा तो पेशाब करते टाइम उसे काफ़ी ज़्यादा जलन की समस्या रहेगी, रहेगी काफ़ी ज़्यादा भभक के जैसा महसूस होगा। और जैसे कि पेशाब करते टाइम काफ़ी ज़्यादा दर्द की भी समस्या रहती है, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन जड़ से ठीक करने का काम करता है। जैसे कि अगर किसी के स्किन यानी त्वचा पर खुजली, एलर्जी या फिर किसी भी कारण से कीड़ा मकोड़ा काट लिया, उसकी वजह से स्किन पर बहुत ज़्यादा खुजली की समस्या होती है, स्किन पर दाने पड़ जाते हैं, फफोले पड़ जाते हैं, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करता है। और जैसे कि निमोनिया की समस्या में भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी को बुखार की भी समस्या रहती है तो उसमें भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन मरीज को खाने के लिए बताया जाता है, यानी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी के मुंह में यानी मुंह के अंदर किसी भी कारण से अगर उसे को, कोई समस्या हो जाता है तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी के स्टमक में किसी प्रकार यानी अगर उसके पेट में किसी भी प्रकार की समस्या रहती है तब भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस मेडिसिन के डोज के बारे में। इस मेडिसिन को कैसे डॉक्टर के द्वारा डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो मेडिसिन का डोज होता है यह डॉक्टर के अनुसार, डॉक्टर क्या काम करता है, मरीज की एज और उसके वेट और उसके बॉडी वेट और उसकी दिक्कत, उसके रोग, उसकी समस्या को देखते हुए इस दवा का डोज निर्धारित करके लेने के लिए बताते हैं। एडल्ट में जो इस दवा का डोज होता है, डॉक्टर के द्वारा एक गोली सुबह, एक गोली शाम को खाना खाने के बाद में खाने के लिए बताया जाता है या फिर दिन में एक बार भी खाने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस दवा के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। इस दवा का क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि जो इस दवा का साइड इफ़ेक्ट देखा गया है, आपको नोजिया की समस्या हो सकती है, आपको वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, आपके सिर में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या हो सकती है, आपको डायरिया की समस्या हो सकती है, आपका पेट ख़राब हो सकता है, आपको खुजली या ईचिंग के जैसा समस्या हो सकता है। इसके अलावा और भी आपको साइड इफ़ेक्ट हो सकता हो सकता है। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist से आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में दवा लें। कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।